इस वीडियो में हम Semicircle method से Heptagon बनाना सीखेंगे। मान लीजिए कि हम लंबाई L का एक Heptagon ड्रॉ करना चाहते हैं। लंबाई L की एक लाइन ड्रॉ कीजिए और लाइन के अंतिम पॉइंट्स को A और B के रूप में लेबल करें। इस लाइन को कुछ लंबाई तक बढ़ाएं। इसके बाद कंपास लें और इसे कुछ लंबाई में एडजस्ट करें और सेंटर के रूप में पॉइंट A का उपयोग करके Semicircle बनाएं। यह एंगल 180 डिग्री होगा, जो कि हम एक Heptagon बनाना चाहते हैं। हमें इस एंगल को सात भागों में विभाजित करने की आवश्यकता है, इसलिए 180 को 7 से डिवाइड करने पर 25.714 डिग्री मिलेगा। एक प्रोट्रैक्टर लें और उसे इस पॉइंट ए पर इस तरह रखें कि प्रोट्रैक्टर का सेंटर पॉइंट ए से मेल खाता हो और लगभग 26 डिग्री मार्क करें, क्योंकि ह्यूमन के लिए ठीक 25.714 डिग्री मार्क करना संभव नहीं है। इसके बाद एक कंपास लें और इसे इस लंबाई में एडजस्ट करें और इस आर्क को सात बराबर भागों में डिवाइड करें। ये हमारे सेवन पॉइंट्स हैं। पॉइंट्स को one, two, three and so on naming करें। इसके बाद पॉइंट ए को सेंटर की तरह इस्तेमाल करते हुए इन पॉइंट से गुजरने वाली लाइंस ड्रॉ करें। इसके बाद कंपास का उपयोग करके और इसे लंबाई ए बी में एडजस्ट करें और पॉइंट ए को सेंटर के रूप में उपयोग करके पॉइंट पाँच से गुजरने वाली इस इंक्लाइन लाइन पर एक आर्क काट लें। इसके बाद पॉइंट बी को सेंटर के रूप में उपयोग करके पॉइंट एक से गुजरने वाली लाइन पर एक आर्क काट लें। नेक्स्ट इन पॉइंट्स का उपयोग करके पॉइंट दो और चार से गुजरने वाली लाइंस पर एक आर्क काट लें। इसके बाद इनमें से किसी एक पॉइंट्स को सेंटर के रूप में उपयोग करके पॉइंट थ्री से गुजरने वाली लाइन पर एक आर्क काट लें। यह Heptagon के सात कॉर्नर पॉइंट्स हैं। इन पॉइंट्स को लाइंस से मिलाइए। यह हमारा फाइनल Heptagon है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको यह समझने में मदद की है कि Semicircle method का उपयोग करके Heptagon कैसे बनाया जाता है। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो लाइक बटन पर क्लिक करें और यदि आप मेरे चैनल ADTW Learn Hindi पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और सभी नोटिफिकेशंस को चालू करें ताकि आप मेरे सभी लेटेस्ट वीडियोस प्राप्त कर पाएं।